लेट A be the matrix of element 1, 2, 3, 4 and B with the matrix containing element A, B, C and D are two matrices such that they are commutative with respect to multiplication, ठीक है तो multiplication के respect में यह क्या है, commutative law को follow कर रहा है and C is not equal to 3B, और C और 3B equal नहीं है, then the value of A minus D upon 3B minus C तो A minus D upon 3B minus C की value find out करने ठीक है, यह बोल रहा है कि A, B is equals to B, A ठीक है, यह यहाँ पर commutative law को मतलब हो गए, ठीक है A, B is equals to B, A यहाँ यहाँ पर यह equal है, ठीक है, तो A, B is equals to B, A यहाँ पर equal है अपने को क्या निकालना है, B matrix solve करना है, ठीक है, B matrix अपने को solve करना है अब वकर A, B और B, A को यहाँ पर multiply करेंगे, तो A, B matrix क्या है यहाँ पर, एक element है यहाँ यहाँ पर 1, 2, 3, 4 यह matrix A है, अगर अपने matrix B के element क्या है यहाँ यहाँ पर A, B, C और D, यह क्या है अपने पास A, B A, B, C, D पहले B matrix लिखेंगे, और फिर A matrix लिखेंगे, ठीक है, A matrix क्या है यहाँ पर 1, 2, 3, 4 अब अपन देखेंगे, तो इसमें क्या करें, matrix multiplication rule apply करते है, ठीक है, matrix multiplication rule apply करते है यहाँ पर बिसकिली क्या है, 2 by 2 matrix का, square matrix का multiplication है, तो resultant matrix जोगा, वो क्या होगा, 2 by 2 matrix जोगा, ठीक है, resultant matrix क्या होगा, 2 by 2, तो row by column multiply करते है, तो row by column, ठीक है, row by column, तो 1 into A, A plus 2C, यहाँ पर value आजएगा, A plus 2C, similarly, यह row और अब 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 अपन यह column लेंगे, तो यह क्या जगा, B plus 2D, यहाँ पास जगा, B plus 2D, अब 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 क्या करें, नीचे वाले row के according चले, ठीक है, row once अब यहाँ के इन दोनों के column के साथ multiply कर दिया, अब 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 क्या करेंगे, यह row और यह column, तो यह row और यह column क् यह जगा, 3A plus 4C, 3A plus 4C, और यहाँ पर यह value क्या जगा, अब यह same row और यह वाला column, ठीक है, यह value क्या जगा, 3B plus 40, यह आगे आपने बस, A, B, matrix multiplication के rule के according का अपने इन दोनों matrix को multiply कर दिया, अब right hand side में भी same methods अपना apply करें, A, B, यहाँ पर 2 by 2 matrix है, तो overall resultant matrix क्या जगा, 2 by 2 यह क्या जगा, इसको multiply करेंगे, इससे, 1, 2, 3, 4, ठीक है, तो यह अपने बस क्या जगा, यह row और इसको multiply करेंगे, यह क्या जगा, A plus 3B, यहाँ से value जगा, A plus 3B, और यहाँ पर row 2 को, इसके column हों से multiply करेंगे, यह value जगा, C plus 3D, सिमनल यहाँ से row 1 को लेंगे, यहाँ पर column 2 लेंगे, तो क्या जाएगा, 2A plus 4B, यहाँ जाएगा, 2A plus में 4B, और इसको row 2 को, यहाँ पर column 2 से multiply करेंगे, यह क्या जाएगा, 2C plus 4D, यह value जाएगा, 2C plus 4D, अब यह दोनों equal है, तो corresponding element क्या होगा, equal होगा, 2C plus 4D, यह लिखा होगा, यहाँ पर 2C, 2C plus 4D, यह बिसकली क्य आजाएगा, corresponding element equal होगा, यह A, B is equals to B, यह अपने लिख दिया, अब यहाँ पर corresponding element equal होगा, तापने बस देखें, A plus 2C is equals to, यहाँ से अगर आपन देखिए, तो A plus 2C की जो value है, वो A plus 3B की equal होगा, वो आजाएगा, A plus 3B की equal होगा, यहाँ से अगर पन देखिए, यहाँ से 2A plus 4B और next equation आजाएगा अपने पास next to last equation आजाएगा वह आजाएगा 3A 3B plus 4 3B plus 4D 3B plus 4D is equals to यहांस आजाएगा 2C plus 4D ठीक है अब अब अपने यहां से देखें तो क्या रिजल्ट अपने पास आता है यह अब अब अगर पने यहां पर इसकी value देखें यह क्या आजाएगा यहां पर 3D-2D ठीकर 3D-2D यह क्या आजाएगा अब अब यह दून रिजल्ट सेम है तूसी इसकी तूसी इसकी तूसी यह कोई इंडिविजल्ट नहीं अपने को क्या निकालना अपने को निकालना है अब यह मैनस डी अपन 3B-C तो 3B-C 3B-C यहां से अगर पन बेसिकली इसके लिए रिजल्ट देखें तो क्या आजाएगा त्रीवी 3B-C अगर अपन 3B-C की value देखें तो वह किसके equal आ गया वहागया c की equal ठीकर 3B-C की value c की equal आ गया और numerator में किया आपने पास निमेरेटर में A-D है ठीक है इसको अपने को सिंप्लिफाय करना है तब इन दोनों रिजल्ट से अगर आपन देखें यह क्या लिखा हुआ है यहाँ पे लिखा हुआ आपने को क्या निकालना है और D निकालना है इन टर्मस अपसी तब इसको अपन क्या लिख सकते हैं यहां से रिजल्ट आजाएगा यहाँ से रिजल्ट आजाएगा 4C फोर द यहां से बैसिक लिखें तो 4C 4C सी इसकी वेल्यूद देखें तो 4C 4C से लॉट हो जाएगा यहां से रिजल्ट के आजाएगा यह आजाएगा A is equal to 4D और यहां से अगर अपन अपने को C की वेलू, अपने को चाहिए, टिक है, जो result अपने को find out करना, उसके value कर अपने को तैंचे, वह क्या है कि अपने a-d upon 3b-c है लिखा हुआ a-d upon 3b-c तो a-d की value क्या है 3d के equal divided by 3b-c की value क्या है c के equal तो यह basically क्या आ जाएगा 3 times of d by c की value अपने को find out करनी है 3 times of d by c अब d by c की value यह अपने a-d की value को 3d put कर दिया और 3b-c की value को c put कर जाती है गा 3 times of d upon c अब let's say अपने को क्या चाहिए d upon c की value चाहिए तो d upon c की value का अपन कैसे निकालेंगे यह अपन निकालेंगे यहां पर इन दोनों की value से ठीक है यहां से अगर पन देखे तो इसकी value का अपन निकालेंगे यहां से यहां से अगर relation देखे तो b की value क्या है c plus d ठीक है इस relation में यहाँ सेगर प्रूट करेंगे करेंगे यह रिलेशन वन और यह रिलेशन क्या है रिलेशन टू है यह अब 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 फन को यहां बर यूज करते हैं बेगर यह अजाएका यहाँ पने पास इपने पास 2C अपॉन 3 में क्यों गहाज़गा तो यहां से अगर पन्स की वैल्यू दोगत यह क्या लिखा हुआ है minus of c by 3 is equals to d minus of c by 3 d यहां से अगर पन्स की वैल्यू को अपन क्या पूट करेंगे तो उसकी वैल्यू क्या पूट करेंगे तो उसकी वैल्यू क्या होगी minus one option b is the correct answer